दो लड़कियां जो माउंटेन क्लाइंबर होती है, लेकिन एक दिन वह दोनों एक के कहने पर बहुत ही ऊंची हाइट वाले एक टावर पर जोश जोश के अंदर चढ़ जाती है। लेकिन उस टावर का लोहा बहुत पुराना होता है, इस वजह से उस टावर पर चढ़ने की जो सीढ़ी होती है वह नीचे गिर जाती है। इस वजह से वह दोनों लड़कियां उस टावर के ऊपर फंस जाती है और उस टावर की हाइट इतनी ज्यादा होती है कि वहां पर कोई सिग्नल भी नहीं होता है और वहां से ना तो उन लड़कियों को कोई देख सकता है और ना ही उनकी कोई आवाज सुन सकता है। यानी कि वह दोनों लड़कियां उस टावर के ऊपर बहुत ही बुरी तरीके से फंस जाती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम इसी मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं जिसके अंदर ऐसा ही कुछ होने वाला है। मूवी की शुरुआत के अंदर हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम बेकी होता है और बेकी एक माउंटेन क्लाइंबर होती है और बेकी की अभी-अभी डैन नाम के एक लड़के के साथ शादी हुई है और बेकी की तरह ही डैन भी एक माउंटेन क्लाइंबर होता है और दोनों को ही पहाड़ों पर चढ़ना बहुत पसंद होता है और इस समय भी ये पहाड़ों पर चढ़ रहे होते हैं। बेकी के साथ उसकी एक दोस्त भी होती है जिसका नाम शीलो है। अब ये तीनों पहाड़ पर चढ़ रहे होते हैं, तभी डैन को चढ़ते हुए एक घोंसला दिखाई देता है और जब डैन उस घोंसले के अंदर हाथ डालता है तो उस घोंसले में बैठा पक्षी वहां से उड़ जाता है, जिस वजह से डैन अपना बैलेंस खो देता है और इस वजह से वह पहाड़ से नीचे गिर जाता है। लेकिन वो रस्सी से बंधा हुआ होता है, इस वजह से वह पहाड़ से तो नहीं गिरता है, लेकिन हाँ वह बीच में ही अटक जाता है और अब वह ना तो ऊपर जा सकता है और ना ही नीचे आ सकता है। अब ये देखकर बेकी और शीलो उसकी मदद करने की कोशिश करती है, लेकिन वे चाह कर भी उसकी मदद नहीं कर पाती और तभी देखते ही देखते डैन की रस्सी का वो क्लिप निकल जाता है और पहाड़ से गिरने की वजह से उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद हमें 51 वीक्स के बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर हम बेकी को देखते हैं जिसने अब शराब पीना शुरू कर दिया है और अब वो नशे की हालत में रहती है। दरअसल वह आज भी अपने पति डैन को बहुत याद करती है और उसी को याद करके वह शराब पीती रहती है, क्योंकि उसे इस बात का बहुत दुख है कि आज डैन उसके साथ नहीं है और साथ ही उसने अभी तक डैन की अस्थियों को भी विसर्जित नहीं किया है। उसकी अस्थियां अभी भी बेकी के पास है और अब बेकी की लाइफ से खुशियां गायब हो चुकी है। तभी वहां पर उसकी दोस्त शीलो आती है। शीलो बेकी को देखकर बहुत खुश होती है, लेकिन जब उसे यह पता चलता है कि बेकी ने अपनी जान देने की कोशिश की है तो वो उससे कहने लगती है कि हमें फिर से माउंटेन क्लाइंबिंग करनी चाहिए। इसके बाद वो उसे अपने मोबाइल के अंदर एक टावर दिखाती है जो एक मोबाइल टावर होता है और ये टावर एक ऐसी जगह पर होता है जहां पर इंसान बहुत कम ही जाते हैं और इस टावर की ऊंचाई 2000 फीट होती है, लेकिन बेकी वहां पर नहीं जाना चाहती है। तभी शीलो कहने लगती है कि तुम टावर पर चढ़कर डैन की अस्थियों को वहां से उड़ा देना, जिसके बाद डैन की आत्मा को शांति मिल जाएगी। अब ये सुनने के बाद बेकी भी मान जाती है। इसके बाद ये दोनों उस टावर तक पहुंचने के लिए निकल जाते हैं और वहां पहुंचते ही फोटोज और वीडियोज लेना शुरू कर देते हैं और शीलो उन फोटोज और वीडियोस को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट करने लगती है। और जब ये दोनों उस टावर के पास पहुंचती है तो यह देखती है कि वो टावर तो आसमान को छू रहा है, क्योंकि टावर की ऊंचाई काफी ज्यादा होती है और आज तक इन दोनों ने इतनी ऊंचाई पर चढ़ने की कोशिश भी नहीं की है और इन दोनों को डर भी लग रहा होता है। लेकिन इसके बावजूद ये दोनों धीरे-धीरे उस टावर पर चढ़ना शुरू कर देती है। लेकिन बेकी को ज्यादा डर लग रहा होता है क्योंकि ये टावर जिस लोहे से बना होता है वह काफ़ी पुराना होता है और उस लोहे से बार बार आवाज़ें भी आ रही होती है, लेकिन फिर भी वह शीलो के पीछे पीछे ऊपर चढ़ने लगती है। और जब ये दोनों टावर के बीच में आ जाती है तो यह देखती है कि वहां पर बहुत तेज हवा आ रही है और अब यह इतनी ऊंचाई पर पहुंच चुकी है जितनी की एफिल टावर की ऊंचाई होती है, यानी कि 1000 फीट की ऊंचाई पर पहुंच चुकी है। अब ये फिर से लगातार ऊपर चढ़ना शुरू कर देती है और जब बेकी नीचे देखती है तो उसे बहुत ज्यादा डर लगने लगता है क्योंकि उसने पिछले एक साल से कोई भी क्लाइंबिंग नहीं की है। अब ये लगातार ऊपर चढ़ रही होती है और चढ़ते चढ़ते लगभग टॉप तक पहुंच ही जाती है। तभी बेकी जिस सीढ़ी के ऊपर पैर रखती है उस सीढ़ी का एक स्क्रू निकल जाता है, लेकिन इस बारे में इन्हें पता नहीं चलता है। और काफी चढ़ने के बाद ये फाइनली उस टावर के टॉप पर यानी कि 2000 फीट की ऊंचाई तक पहुंच जाती है, जहां से ये चारों तरफ देखने लगती है, जहां से इन्हें दुनिया बहुत ही अजीब दिखाई देने लगती है। अब इतनी ज्यादा हाइट पर चढ़ने के बाद इस टारगेट को अचीव करने के बाद बेकी को बहुत अच्छा लगने लगता है। अब ये दोनों यहाँ पर बहुत एंजॉय करने लगती है और साथ में कई सारी फोटोज भी क्लिक करती है। और यहाँ पर शीलो अपने साथ ड्रोन भी लेकर आती है और वह ड्रोन की मदद से कई सारी वीडियोस भी बनाती है ताकि वो उन वीडियोस को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर डाल सके। अब ये दोनों बहुत खुश हो जाती है और शीलो तो इतनी ज्यादा खुश हो जाती है कि वह टावर से लटक कर बेकी को उसकी फोटोज खींचने को कहती है। इसके बाद शीलो बेकी को भी उसके जैसा करने को कहती है और फिर बेकी भी वैसा ही करने लगती है, वह भी टावर से लटक जाती है। और इसके बाद वह डैन यानी कि उसके पति की अस्थियों को वहां से हवा में उड़ा देती है, जिससे बेकी के दिल को सुकून मिलता है। लेकिन ये दोनों की दोनों डैन को याद करके इमोशनल हो जाती है और अब यहाँ पर फाइनली बेकी डैन को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह देती है और इस वजह से अब वह अपनी लाइफ की एक नई शुरुआत करती है। इसके बाद ये दोनों फिर से नीचे जाने की तैयारियां करने लगती है और सबसे पहले बेकी नीचे जाना शुरू करती है, लेकिन तभी वे स्क्रू जो कि पहले से ही निकल गया था उस जगह से वे सीढ़ी वे लेडर निकल जाती है और बेकी नीचे गिरने ही वाली होती है, लेकिन वो रस्सी की वजह से लटक जाती है। तभी शीलो उसे ऊपर खींच लेती है, लेकिन बेकी के पास में जो बैग था जिसके अंदर इनका खाने पीने का सामान था वो नीचे डिश एंटीना पर गिर जाता है, जहां तक पहुंचना इनके लिए नामुमकिन होता है। और ये दोनों अपने मोबाइल को भी चेक करती है, लेकिन वहां पर कोई भी सिग्नल नहीं होता है। और अब ये दोनों 2000 फीट की ऊंचाई पर फंस चुकी है और तो और आसपास कोई भी नहीं होता है जो इनकी जान बचाने के लिए वहां पर आ जाए। और अगर गलती से कोई हुआ भी तो इतनी ऊंचाई से वह इनकी आवाज नहीं सुन पाए। तभी इन्हें वहां पर एक बॉक्स मिलता है जिसके अंदर इन्हें एक फायर गन और एक दूरबीन मिलती है। लेकिन दिन में फायर गन का इस्तेमाल करना बिल्कुल बेकार है क्योंकि दिन में फायर गन नहीं दिखती है और इस वजह से अब इन्हें शाम होने का इंतजार करना पड़ेगा। अब जब ये उस दूरबीन से देखती है तो दूर इन्हें एक गाड़ी नजर आती है, लेकिन वो इन्हें इतनी ऊंचाई पर नहीं देख सकते हैं और ना ही इनकी कोई आवाज़ सुन सकते हैं। इसके बाद शीलो अपने मोबाइल को फिर से चेक करती है तो उसे पता चलता है कि जो उसने इस जगह से इंस्टाग्राम पर पोस्ट डाली थी वो पोस्ट अपलोड हो चुकी है क्योंकि टावर के नीचे सिग्नल है।
और उन पोस्ट के ऊपर काफी लाइक्स और कमेंट्स भी आ चुके हैं और शीलो मदद के लिए इंस्टाग्राम पर टाइप करके उससे पोस्ट कर देती है। इसके बाद वह अपने मोबाइल को रस्सी से बांधकर नीचे लटकाने लगती है ताकि नीचे सिग्नल आए और उसने जो हेल्प के लिए पोस्ट डाली है वह अपलोड होकर पब्लिक हो जाए। लेकिन काफी इंतजार करने के बाद भी कुछ फायदा नहीं होता है। इस वजह से शीलो अपने मोबाइल को पहले मोजे में रखती है और फिर जूते में डालकर जूते को नीचे फेंक देती है ताकि नीचे जाने के बाद उसकी हेल्प की पोस्ट पब्लिक हो जाए और कोई उनकी मदद करने के लिए वहां पर आ जाए। और मोबाइल जूते और मोजे के अंदर होता है, इस वजह से मोबाइल को कुछ भी नहीं होता है। और कुछ देर के बाद ही ये दूरबीन से देखती है कि दूर एक आदमी मोबाइल से बात कर रहा है, लेकिन वे आदमी ना तो इन दोनों को इतनी ऊपर से देख सकता है और ना ही इनकी आवाज को थोड़ा बहुत भी सुन सकता है। वह आदमी मोबाइल पर बात करने में बहुत ही ज्यादा बिजी होता है। इस वजह से बेकी और शीलो उसको ये यकीन दिलाने के लिए कि टावर पर कोई है, वो अपना एक और जूता नीचे फेंकती है। लेकिन वो आदमी जूता तो देख लेता है, लेकिन उसे ऐसा लगने लगता है कि वो जूता वहां पर पहले से ही पड़ा था। वह आदमी अपने डॉग के साथ वहां से जाने लगता है। हालांकि बेकी उस फायर गन को चलाने की कोशिश करती है, लेकिन शीलो उसे रोक लेती है और कहती है कि हमें रात होने का इंतजार करना होगा, हम इस फायर गन का यूज रात में करेंगे, जिसके बाद कोई ना कोई तो हमें रात को देख ही लेगा। अब धीरे धीरे रात होने लगती है, तभी ये उस फायर गन को चला देती है और अपने मोबाइल की टॉर्च को ऑन कर लेती है। और इनके पास में जो गाड़ी खड़ी होती है जिसके अंदर लोग कैंपिंग करने के लिए आए होते हैं, वे इन दोनों को देख लेते हैं, लेकिन वो इनकी मदद करने की बजाय इन्हीं की गाड़ी लेकर वहां से निकल जाते हैं। अब रात काफी हो जाती है और इन दोनों को नींद आने लगती है, इस वजह से ये उस छोटी सी जगह पर ही सो जाती है। लेकिन जगह काफी कम होती है, इस वजह से शीलो गिरने वाली होती है, लेकिन बेकी उसे पकड़ लेती है। इसी बीच बेकी शीलो के पैर पर 143 लिखा हुआ टैटू देख लेती है, जिससे बेकी को यह पता चलता है कि डैन उसे हमेशा ही कोडवर्ड के अंदर आई लव यू यानी कि 143 बोला करता था, जिससे अब बेकी को यह पता चलता है कि डैन और शीलो के बीच में कुछ चल रहा था। और जब इस बारे में शीलो से वह पूछती है तो वे ये बात एक्सेप्ट कर लेती है। इससे बेकी को बहुत बुरा लगता है, लेकिन अब भी बेकी का ध्यान सिर्फ अपने उसी बैग पर ही होता है जो उस डिश एंटीना पर लटका हुआ है, जिसके अंदर इनका ड्रोन और खाने पीने की चीजें हैं और इन्हें किसी भी तरह से उस बैग को ऊपर लाना ही होगा। लेकिन उस बैग तक जाने के लिए कोई सीढ़ियां नहीं होती है, इसीलिए वहां तक पहुंचना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। लेकिन शीलो एक हिम्मत वाली लड़की होती है, वो रस्सी से लटकते हुए उस बैग तक पहुंचने की कोशिश करती है, लेकिन रस्सी कम पड़ जाती है। इस वजह से वे जंप मारकर उस एंटीना पर कूद जाती है और बैग को ले लेती है, लेकिन रस्सी अब उससे काफी ऊपर होती है, इसीलिए वह सेल्फी स्टिक की मदद से बैग को रस्सी से लटका देती है और फिर खुद जंप मारकर उस रस्सी से लटक जाती है। लेकिन रस्सी से ऊपर चढ़ना बहुत मुश्किल होता है, उसमें बहुत पावर चाहिए होती है और शीलो के हाथ जख्मी होते हैं, इस वजह से उसके हाथ छूट जाते हैं और वो नीचे गिरने लगती है। लेकिन जब बेकी देखती है तो उसे पता चलता है कि शीलो अभी भी रस्सी से लटकी हुई है, इसीलिए वो तुरंत ही उसे ऊपर खींच लेती है और अब बैग इनके पास आ चुका है जिसके अंदर ड्रोन है और अब ये उस ड्रोन से मदद लाना चाहती है। इसीलिए बेकी एक पेपर पर लिखती है कि हमें मदद की जरूरत है और हम टावर के ऊपर अटक चुके हैं और ये लिखकर उस पेपर को ड्रोन के अंदर फिक्स कर देती है और उसे उड़ाने लगती है। लेकिन तभी इन्हें पता चलता है कि इनके ड्रोन की बैटरी बहुत ही कम है जो कभी भी खत्म हो सकती है, इसीलिए ये ड्रोन को वापस लेकर आ जाती है। अब फिर से रात हो जाती है और जब रात को बेकी सो रही होती है तो वह देखती है कि टावर की टॉप के ऊपर एक लाइट जल रही है, यानी कि वहां पर करंट है। इसीलिए वो हिम्मत करके उस लाइट तक पहुंच जाती है और ड्रोन के चार्जर को उससे कनेक्ट करके ड्रोन को चार्ज करने लगती है। लेकिन जब तक ड्रोन चार्ज ना हो जाए तब तक बेकी को वहीं पर लटके रहना पड़ता है। लेकिन जब ड्रोन पूरी तरीके से चार्ज हो जाता है तो बेकी उसे नीचे लेकर आ जाती है और इसके बाद ये उसी हेल्प वाले पेपर को उसमें एक बार फिर से फिक्स करके ड्रोन को उड़ाने लगती है और ड्रोन को उस तरफ भेजने लगती है जिस तरफ एक घर है। लेकिन इससे पहले कि वो ड्रोन उस घर तक पहुंच पाए वो एक गाड़ी से टकरा जाता है और अब इनकी आखिरी उम्मीद भी खत्म हो जाती है और अब इन्हें पता चल जाता है कि इन्हें बचाने के लिए अब कोई भी नहीं आएगा। लेकिन बेकी शीलो को अपना जूता देने के लिए कहती है ताकि वह अपने मोबाइल से अपने डैड को हेल्प के लिए मैसेज सेंड कर सके और फिर उसके जूते में मोबाइल को डालकर वह नीचे फेंक सके, क्योंकि नीचे सिग्नल है और अगर वह मैसेज उसके डैड तक चला गया तो फिर वो उनकी मदद करने के लिए आ जाएंगे। लेकिन शीलो उसे जूता देने के लिए मना कर देती है। तभी बेकी को यह पता चलता है कि शीलो तो उसके साथ है ही नहीं। दरअसल बेकी अकेली ही होती है, क्योंकि जब शीलो के हाथ से रस्सी छूट गई थी तब उसकी मौत हो गई थी और उसकी बॉडी एंटीना के ऊपर ही पड़ी होती है और बेकी को ऐसा लग रहा होता है कि शीलो अभी भी उसके साथ है। दरअसल ये उसका वहम होता है, लेकिन अब उसे सच्चाई का पता चल चुका है कि वह तो इस टावर के ऊपर अकेली ही है और अब उसकी तो जीने की सारी उम्मीदें भी मिट चुकी है। वह मरना चाहती है, लेकिन वह मरने से पहले अपने डैड के लिए एक मैसेज भी रिकॉर्ड करती है, लेकिन वह मैसेज उन तक नहीं पहुंच सकता है क्योंकि वहां पर सिग्नल नहीं है। इसके बाद बेकी वहीं पर सो जाती है और जब सुबह होती है तो वह देखती है कि एक गिद्ध उसके पांव को खा रहा है। तभी बेकी उसे पकड़कर मार देती है। अब बेकी के पास खाना नहीं होता है, इस वजह से वो उस गिद्ध को खाने लगती है, जिसके बाद उसके अंदर ताकत आ जाती है और वह डिसाइड करती है कि वह नीचे रस्सी के जरिए उस एंटीना तक पहुंच कर रहेगी जहां पर उसकी दोस्त शीलो की डेड बॉडी है। इसके बाद बड़ी मुश्किल से बेकी रस्सी के जरिए उस एंटीना तक पहुंच जाती है और फिर अपने मोबाइल को शीलो के जूते में डालती है और फिर उस जूते को शीलो की बॉडी के साथ फिक्स करके उसे सॉरी बोलते हुए उसकी बॉडी को नीचे फेंक देती है ताकि मोबाइल को कुछ भी ना हो सके, क्योंकि उन्होंने जो पहले मोबाइल को नीचे फेंका था वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया था। इस वजह से शीलो के इंस्टाग्राम पर वो हेल्प वाली पोस्ट किसी के पास भी नहीं पहुंची थी। और इस टावर पर सिग्नल ना आने का कारण यह भी होता है क्योंकि इस टावर के अपने ही कई सारे सिग्नल होते हैं, इस वजह से वे सभी दूसरे सिग्नल्स को ब्लॉक कर रहे होते हैं। अब एक बार फिर से रात हो जाती है। इसके बाद वहां पर बेकी के डैड आ जाते हैं, जो देखते हैं कि उस टावर के आसपास काफी लोग हैं। तभी उन्हें अपनी बेटी बेकी की डेड बॉडी नजर आती है, जिसे देखकर वो बहुत ज्यादा दुखी हो जाते हैं। लेकिन तभी उन्हें पीछे बेकी नजर आती है जिसके आसपास डॉक्टर्स होते हैं। इसके बाद बेकी के डैड उसको अपने गले लगा लेते हैं और बेकी की जान बच जाती है। दरअसल बेकी के डैड जिस डेड बॉडी को देखते हैं वो शीलो की डेड बॉडी होती है। और दोस्तों इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।